नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम अरस्तु के क्रांति संबंधी विचारों के बारे में आपसे चर्चा करेंगे। अरस्तु एक महान राजनीतिक विचारक। अरस्तु ने राजनीति को विज्ञान का जो दर्जा दिया है, उसमें उसके विचारों का प्रमुख आधार रहा है। उसने राजनीतिक व्यवस्था को विज्ञान के तौर पर प्रदर्शित करने का, उतारने का, स्थापित करने का जो प्रयास किया, निश्चित तौर पर अत्यंत ही महत्वपूर्ण और सराहनीय रहा है। अरस्तु के समय राजनीति में दर्शन का अत्यधिक प्रयोग होता था। राजनीति को एक वैज्ञानिकता का दर्जा प्राप्त नहीं था, लेकिन अरस्तु एक पहला विचारक है, पहला राजनीतिक वैज्ञानिक के तौर पर कहेंगे हम उसे कि उसके द्वारा राजनीति को वैज्ञानिकता के तौर पर देखा जाने लगा। अरस्तु की विचारधारा, व्यवस्थाओं, दर्शन में वह सभी महत्वपूर्ण आधार आपको दिखेंगे जिनके द, जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि अरस्तु की जो विचारधारा है एक वैज्ञानिक वैज्ञानिकता लिए हुए है। उनमें वैज्ञानिकता के वह सभी अध्ययन बिंदु हैं जिनके आधार पर उस उनकी जो विचारधारा है वह वैज्ञानिकता के तौर पर दिखाई देती है। अरस्तु के समय जो यूनान छोटे छोटे राज्य में बटा हुआ था और यह सभी आपस में एक दूसरे से ईर्ष्या रखते थे और ईर्ष्या होने के कारण अपना साम्राज्य को स्थापित करने के लिए, शक्तिशाली बनने के लिए सदैव इनमें होड़ रहती थी और यह सदैव एक दूसरे पर आक्रमण करते थे और इन आक्रमण ही नहीं, एक दूसरे के राज्यों में सभी आसपास के राज्यों का अत्यधिक हस्तक्षेप था। वह उनका प्रमुख कार्य यह रहता था कि आस पड़ोस के राज्य को किस प्रकार कमजोर किया जाए, किस प्रकार अस्थिर किया जाए। इस प्रकार की योजनाएँ उस समय प्रचलित रहती थी। अरस्तु ने अपने क्रांति संबंधी विचार में न केवल इनकी क्रांति के कारणों पर चर्चा की है, बल्कि उपायों का भी वर्णन किया है। अरस्तु ने क्रांति संबंधी विचार प्रस्तुत करने से पहले यह बताया कि क्रांति राजनीतिक अस्थिरता को स्थापित करने के लिए, राजनीतिक व्यवस्था को छिन्न भिन्न करने के लिए उस समय की जाती थी। क्रांति का यह अर्थ नहीं था जो सामान्य अर्थ में समय में विभिन्न प्रकार के आंदोलन या जिस प्रकार की फ्रांस की क्रांति या साम्यवादी क्रांति हमें दिखाई देती, उस प्रकार की क्रांति ना होकर राजनीतिक व्यवस्था में अस्थिरता स्थापित करना या राजनीतिक व्यवस्था को नए सिरे से स्थापित करना। क्रांति का अरस्तु के द्वारा यह सामान्य अर्थ दिया है कि शासन व्यवस्था में परिवर्तन, शासक में परिवर्तन या शासन के मूल रूप में परिवर्तन। अरस्तु के जो ये विचार हैं वह काफ़ी यथार्थवादी विचार हैं, वैज्ञानिकता लिए हुए हैं। अरस्तु ने स्वयं एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का अध्ययन करके क्रांति संबंधी विचारों को प्रस्तुत करने का प्रयास किया है और अरस्तु के जो विचार हैं निश्चित तौर पर उस समय की व्यवस्थाओं, परिस्थितियों के आधार पर, उनके अनुभव के आधार पर बिल्कुल सटीक व सही दिखाई देते हैं। तो अरस्तु के द्वारा जो क्रांति के कारण बताए हैं उसमें सबसे पहला कारण है असमानता। प्राय उस समय राजतंत्रात्मक व्यवस्था थी और राजतंत्रात्मक व्यवस्था में सारी शक्तियाँ राजा के पास में होती थी। राजा इन शक्तियों को संचालित और नियंत्रित करता था। राजा राज्य का सर्वोच्च और सत्ताधारी अधिकारी होता था। प्राय उस समय यह देखने को मिला है कि राजा या राजा के जो नुमा प्रशासनिक अधिकारी या राज व्यवस्था से संबंधित जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वह जनता से असमानता का व्यवहार करते थे या अन्य निम्न अधिकारियों से या राजा निम्न अधिकारियों से अपने अपने जो संबंधित अधिकारियों से यदि असमानता का व्यवहार करेगा और यह असमानता चाहे जनसंख्या, चाहे उस समय की जनता से हो या अधिकारी से हो, असमानता के तौर पर क्रांति की संभावनाएँ बनी रहती हैं। यदि राजा या राज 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 व्यवस्था से संबंधित अधिकारी असमानता का व्यवहार करेंगे तो निश्चित तौर पर क्रांति की संभावना सदैव बनी रहती है। अगला जो कारण बताया उसमें अन्याय। राज व्यवस्था में यदि जनता के साथ, शासन व्यवस्था के अधिकारियों के साथ, शासन व्यवस्था के कर्मचारियों के साथ यदि अन्याय होता है तो निश्चित तौर पर क्रांति की संभावनाएँ बनी रहती हैं। जनता सदैव चाहती है कि उसके साथ समानता व न्याय का व्यवहार हो। अन्याय का व्यवहार होगा किसी भी वर्ग के साथ, किसी भी समाज के साथ में तो निश्चित तौर पर विरोध के स्वर उभरेंगे और ये जो विरोध के स्वरूप हैं वो क्रांति में कभी भी जन्म ले सकते हैं। अतः अरस्तु ने असमानता के साथ साथ अन्याय को भी कारण बताया। ये जो दोनों कारण हैं ये सामान्य कारण के तौर पर दिखाई देते हैं। इसके अलावा अरस्तु के द्वारा विशेष कारणों पर भी चर्चा की गई है। अरस्तु ने ऐसे विशेष कारण भी बताए हैं जिसके कारण कभी आवश्यकता, परिस्थितियों, समय अनुसार क्रांति की गुंजाइश हमेशा बनी रहती है। ये प्रमुख जो ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जो विशेष परिस्थितियों में उत्पन्न होते हैं या दिखाई देते हैं जिनसे क्रांति की संभावनाएँ बनी रहती हैं, उन पर भी हम चर्चा करेंगे। शासकों में प्रलोभन, यदि राजा या शासक के उच्च अधिकारी हमेशा आलस्य में, प्रमोद में जीवन व्यतीत करेंगे, वह उनका जीवन विलासितापूर्ण होगा, तो निश्चित तौर पर क्रांति की संभावनाएँ बनी रहती है। शासकों में उस समय प्राय ये देखा गया है, यूनान के जो छोटे-छोटे राज्य थे उनमें जो शासक है, राजा है, वो सदैव अपने आप को शक्तिशाली और बनाने के लिए या अपने जीवन जो चर्या है, जीवन उसका जो जीवन जीवन दर्शन है, जीवन कार्य है, जीवन व्यवस्था है, उसमें विलासिता वाले जो गुण उस समय अत्यधिक दिखाई देते थे। राजाओं में यदि विलासितापूर्ण जीवन होंगे, प्रलोभन वाले गुण होंगे, तो निश्चित तौर पर क्रांति की संभावनाएँ बनी रहेंगी। अतः राजा को इस प्रकार का कोई कार्य नहीं करना चाहिए जिससे कि जनता में असंतोष की भावना उत्पन्न हो। अगला, सम्मान की लालसा। राजा यदि अपने नीचे के अधिकारियों को, अपने मंत्रीगण को सम्मान नहीं देगा, जनता को सम्मान नहीं देगा, यदि कोई व्यक्ति या अधिकारी या कोई वर्ग सम्मान की लालसा रखता है, सम्मान के भाव रखता है और उसको सम्मान नहीं मिलता है, तो निश्चित तौर पर उसमें असंतोष की भावना जागृत होती है। अतः राजा को प्राय यह करना चाहिए कि सभी को उचित सम्मान दिया जाए। अगला जो पॉइंट है, किसी भी प्रकार की उत्कृष्टता। यदि राज्य में किसी वर्ग को, किसी व्यक्ति को यदि वह अत्यधिक शक्तिशाली हो जाए, अपने आप को अलग सा महसूस करे, अपने आप को शक्तिशाली बनाने का प्रयास करे, तो ये जो गुण हैं, ये जो व्यवस्थाएँ हैं, निश्चित तौर पर क्रांति की ओर ले जाती हैं। यदि राजा उस समय की व्यवस्थाओं को, उस समय की परिस्थितियों को ध्यान में रखकर कार्य करेगा तो निश्चित तौर पर क्रांति से बचा जा सकता है। अतः राजा को जो प्रमुख, कोई प्रमुख व्यक्ति हो, गुट हो, वर्ग हो, तो उसे ना तो अत्यधिक शक्तिशाली होने देना चाहिए और उसे समय आवश्यकता परिस्थिति अनुसार संतुलित रखना चाहिए।
अगला है घृणा। राज्य में शासन व्यवस्था में यदि जनता के साथ घृणा की जाए, किसी वर्ग के साथ, अधिकारियों के साथ, प्रशासनिक व्यवस्थाओं के साथ यदि घृणा की जाए तो निश्चित तौर पर क्रांति की संभावनाएँ बनी रहती है। तो अतः राजा को इस प्रकार का कार्य करना चाहिए कि निश्चित तौर पर जो राज्य में इस प्रकार के गुण किसी भी व्यवस्था में उत्पन्न ना हो पाए, राज्य में सम्मान, व्यवस्था, संतुलन की व्यवस्था सदैव बनी रहे। अगला भय। प्राय यूनान के जो राज्य हैं उनमें एक यह अत्यधिक गुण उस समय दिखाई दिखाई देता है कि जो छोटे-छोटे राज्य हैं वो अपने आप को अत्यधिक शक्तिशाली बनाए रखना चाहते हैं और ये शक्तिशाली बनाने की जो होड़ है उसमें प्राय वह जनता को दबाने की कोशिश करते रहें, साथ में अपनी शक्ति को, सैनिक व्यवस्था को इस प्रकार से स्थापित करने का प्रयास करते रहें जिससे कि राज्य में भय का माहौल रहे। अतः अरस्तु के द्वारा ये विचार दिए गए कि यदि राज्य में शासन व्यवस्था में यदि भय उत्पन्न होता है, भय का वातावरण है, तो वह, वह कभी भी क्रांति को जन्म दे सकता है। अतः भय का वातावरण शासन व्यवस्था में नहीं रहना चाहिए। अगला प्रमाद। यदि राजा विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करता है, आलस्यपूर्ण जीवन व्यतीत करता है, शासन व्यवस्थाओं पर ध्यान नहीं देता, जनता पर, जनताओं पर ध्यान नहीं देता, जनता के लोक कल्याणकारी कार्यों को सही रूप से अंजाम नहीं देता, तो निश्चित तौर पर ये जो भावनाएँ हैं, इस प्रकार की जो व्यवस्थाएँ हैं, निश्चित क्रांति की ओर ले जाती हैं और ये जो क्रांति है वह किसी भी रूप में दिखाई दे सकती है। अगला जो पॉइंट है विदेशी तत्व। प्राय ये देखा गया है कि शासन व्यवस्था में आस पड़ोस के राज्य या विदेशी जो पड़ोसी राज्य हैं वो निश्चित तौर पर हस्तक्षेप करते हैं। उनका ये प्रयास रहता है कि राज्य में अव्यवस्था का माहौल रहे, राज्य में शांति व्यवस्था स्थापित ना हो, राज्य का जो माहौल है, देश या राज्य या देश का जो माहौल है वह इस प्रकार का रहे कि शासन व्यवस्था में ना तो संतुलन हो, ना व्यवस्थाएँ सुरूप से सही रूप से कार्य करे। अतः जो विदेशी तत्व हैं उनका हस्तक्षेप कम से कम होना चाहिए, क्योंकि यदि विदेशी तत्व को लगेगा कि राज्य में एकीकरण की भावना नहीं है, राज्य पूर्ण रूप से एकीकरण नहीं है, जनता में असंतोष है, जनता में विभिन्नता पाई जाती है, जनता में विभिन्न प्रकार के गुट बटे हुए हैं, तो निश्चित तौर पर वह इन कमजोरियों का फायदा उठाने की कोशिश करेगा, जिससे कि क्रांति की संभावनाएँ बनी रहती हैं। शूद्र घटनाएँ, उस समय अरस्तु के द्वारा यह बताने का प्रयास किया गया कि समय, आवश्यकता, परिस्थितियों अनुसार कुछ प्रकार की शूद्र घटनाएँ भी क्रांति को जन्म दे सकती हैं, लेकिन ये जो व्यवस्था है, ये जो शूद्र घटनाएँ, ये केवल तत्कालिक परिस्थितियों, व्यवस्थाओं के तौर पर ही उन पर ही उन जो क्रांति की संभावना को अंजाम दे सकती हैं। अगला, परस्पर विरोधी गुटों का संतुलित होना। परस्पर विरोधी गुटों का संतुलित होना, राज्य में शासन व्यवस्था में विभिन्न प्रकार के गुट होते हैं जिनका प्राय ये कार्य होता है कि वह राज्य में शासन व्यवस्था में अधिक से अधिक हस्तक्षेप करें। शासन व्यवस्था में उनकी उनकी जो हिस्सेदारी है, उनका जो प्रभाव है अत्यधिक दिखाई दे। इस कारण से वह शासन पर, राज्य पर, राजा पर दबाव बनाने की कोशिश करते हैं। राजा का ये प्रमुख कार्य होता है, रहे होगा कि वह इन परस्पर गुटों में संतुलन स्थापित करे और वह इस प्रकार का कार्य करे कि जो परस्पर गुट है वो राज्य में संतुलित रहकर कार्य करें। यदि इन परस्पर गुटों में असंतुलन होगा, यदि विभिन्न प्रकार के जो गुट हैं, कुलीन वर्ग के जो गुट हैं, वह राज्य में अत्यधिक हस्तक्षेप करेंगे, असंतुलित रहेगा, असंतुलित व्यवस्था स्थापित होती है, तो निश्चित तौर पर क्रांति को जन्म दिया जा सकता है। तो अरस्तु के द्वारा अपनी जो राजनीतिक वैज्ञानिक विचारधारा है उसमें यह सामान्य और विशेष कारण बताए गए जिनके कारण उस समय क्रांति की संभावनाएँ प्राय दिखाई देती थी। अरस्तु ने इस क्रांति की विचारधारा के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया कि राज व्यवस्था में, शासन व्यवस्था में यदि परिवर्तन करना है या किया पर, परि, परिवर्तन होना है या परिवर्तन होगा तो निम्न आधारों पर हो सकता है। अतः अरस्तु ने अन्य शासन प्रणालियों को भी क्रांति का कारण माना। ये सामान्य और विशेष कारण तो हैं ही, साथ में विभिन्न शासन प्रणालियों के प्रभाव से, विभिन्न शासन प्रणालियों के कारणों से भी क्रांति को जन्म दिया जा सकता है। अरस्तु ने अपनी वैज्ञानिक विचारधारा में, वैज्ञानिक दर्शन में, वैज्ञानिक आधारों पर यह बताने का प्रयास किया कि अलग-अलग शासन प्रणालियों में क्रांति को किस प्रकार जन्म दिया जा सकता है। जैसे अरस्तु का मानना है कि लोकतंत्रीय व्यवस्था में सस्ती लोकप्रियता प्राप्त करने के लिए जो राजनेता हैं वह अपने भाषणों के माध्यम से, अपनी विचारधारा के माध्यम से इस प्रकार जनता में प्रचार प्रसार करेंगे कि जनता में उनकी भावनाओं को, उनकी विचारधाराओं को न केवल कमज़ोर किया जाएगा, बल्कि उनकी भावनाओं का दुरुपयोग किया जा सकता है। यानी जनता राजनेताओं की भावनाओं में सस आ सकती है और क्रांति को जन्म दिया जा सकता है। लोकतंत्री व्यवस्था में प्राय सदैव ये देखने को मिला है कि जो समय समय पर राजनेता हैं, वह जनता की भावनाओं से खिलवाड़ करते हैं, वह इस प्रकार की विचार या विचारधारा प्रस्तुत करते हैं जिससे कि जनता में असंतोष का वातावरण, जनता की जनता की जो भावनाएँ हैं, वह उससे खिलवाड़ किया जा सके। इसी प्रकार धनिक तंत्र में भी क्रांति की संभावनाएँ रहती हैं। यदि विभिन्न प्रकार के धनिक तंत्र में विभिन्न प्रकार के गुट हों, उनमें असंतुलन हो, उन्हें सम्मान नहीं दिया जाए, उनमें संतुलन स्थापित नहीं किया जाए तो धनिक तंत्र में क्रांति की संभावनाएँ रहती हैं। या धनिक तंत्र में अत्यधिक गुटबाजी हो, यह भी क्रांति को जन्म दे सकती है। कुलीन तंत्र या धनिक तंत्र के अलावा यदि राजतंत्रात्मक व्यवस्था में हम देखें, राजतंत्रात्मक व्यवस्था में जनता में भय उत्पन्न हो, जनता से घृणा की जाए, शासन के निम्न जो अधिकारियों से घृणा की जाए, जन, शासन में भय का वातावरण हो, शक्ति शक्ति के आधार पर शासन व्यवस्था को संचालित किया जाए तो निश्चित तौर पर क्रांति को जन्म दिया जा सकता है। तो अरस्तु ने अपने प्रमुख विचारों में उस समय के जो विचारधारा के अनुसार, उस समय की व्यवस्थाओं के अनुसार वैज्ञानिक विचार के आधार पर जो क्रांति के विचार प्रस्तुत किए हैं, निश्चित तौर पर अत्यंत ही महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि अरस्तु एक पहला विचारक है जिसने अपनी विचारधारा, अपनी व्यवस्था, अपनी दर्शन को वैज्ञानिक रूप से प्रस्तुत करने का प्रयास किया। इससे पूर्व, अरस्तु से पूर्व हमने किसी भी राज राज विद्वान को, राजनीतिक विद्वान को इस प्रकार क्रमबद्ध, व्यवस्थित, वैज्ञानिक तौर पर हमने विचार ना तो देखे हैं, ना किसी विचारक ने अपने विचार अपने विचार, विचारों को प्रस्तुत करने का प्रयास किया। अतः अरस्तु के क्रांति संबंधी जो विचार हैं, वो है उस समय की परिस्थितियों, उस समय के अनुभवों, वैज्ञानिक दृष्टिकोण दृष्टिकोण के आधार पर अरस्तु ने क्रांति संबंधी विचारों को प्रस्तुत करने का प्रयास किया। अरस्तु के द्वारा ना से, न केवल क्रांति संबंधी विचार प्रस्तुत किए हैं, बल्कि क्रांति न हो, क्रांति से बचाव के उपाय भी प्रस्तुत किए हैं। अरस्तु ने राजनीति जो उसकी जो प्रमुख पुस्तक है पॉलिटिक्स, उसमें क्रांति संबंधी विचारों को भी न, न केवल समा, समावेश किया है, बल्कि क्रांति से किस प्रकार बचा जाए या उस, उसके जो बचाव के जो तरीके हैं उन पर भी विचार प्रस्तुत किए हैं। तो अरस्तु के जो विचार हैं सामान्य तौर पर हम देखें तो एक वैज्ञानिक विचारधारा के तौर पर, वैज्ञानिक दृष्टिकोण के तौर पर हमें सामने दिखाई देते हैं। और क्रांति संबंधी जो विचार हैं अत्यंत महत्वपूर्ण रखते हैं। क्यों? क्योंकि अरस्तु के समय जो यूनान की जो व्यवस्था थी, यूनान के आसपास की यूरोप की जो व्यवस्था थी, निश्चित तौर पर अत्यंत ही असंतोषजनक थी। अरस्तु ने उस समय की परिस्थितियों, व्यवहारों और अनुभवों के आधार पर अपने वैज्ञानिक दृष्टिकोण के आधार पर क्रांति संबंधी विचार प्रस्तुत करने का प्रयास किया, जो अत्यंत महत्वपूर्ण है।